का मनसुन सत्र का भी आरंब हो रहा है देश बहुत बारिकी से देख रहा है कि समसत का यह सत्र सकारात्मक हो स्रुजनात्मक हो और देश बाशियों के सपनों को सिद्ध करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोकतंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्वपूर्पड़ाव के रूप में मैं देख रहा हूँ व्यक्तिगत रूप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यंत गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोकतंत्र की गवरव यात्रा की अत्यंत गर्वमा पुर्ण घटना के रुप में देशी से देख रहा हूँ ये बजेट सत्रह है मैं देश वास्यों को जो गारंटी देता रहा हूँ क्रमा शहरुप से उन गारंटी ओं को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अमरित काल का एक महत्वपू बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के कायरे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट 2047 जब आजादी के सो साल होंगे तब बिख्षिद भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश है गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोथ कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मन्स एक प्रकार से अपर्चुनिटीच्वी की पीक पर है यह अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी सांसदों से किसी भी दल के क्यों नहों मैं आज आगरह पुर्व कहना चाहता हूँ कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रयास्त किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रयास्त किया लेकिन आप वो दोर समाप्त हुआ देश वाचियों न अपना निर्णे दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का कर्तव्य है सभी राजनितिक दालों की विशेज जिम्मेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी कि अब आने वाले पांच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजनितिक दलों से भी कहूंगा आईए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उप्योग करें जन्वरी ट्विंटी नाइन जब चुनाओं का वर्ष होगा आप उसके बाद जाएं मैदान में सदन के अभी उप्योग करना है कर लीजिए वो छे महिने जो खेल खेलने खेल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश की महिलाएं उनके सामर्थ के लिए उनको एमपावर करने के लिए जन भागिदारी का एक जन अंदोल उन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकट लगाएं मुझे आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई सांसद पांच साल के लिए आए कुछ सांसदों को 10 साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से सांसद ऐसे थे जिन को अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला अपने विचारों से सांसद को सम्रिद्ध करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के संसद के महत्वपुर्ण समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती विफलताओं को ढाकने के लिए दुर्प्योग किया हो मैं सभी दलों से आगरहपुर्वक कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए हैं ऐसे बहुत बड़ी संख्या में मारे मानने सांसद है और सभी दल में हैं उनको आउसर दीजिए चर्चा में उनके विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को आगे आने का आउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसब गठन होने के बाद जो पहला संत्र था 140 करोड देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों ने उसकी आवाज को कुछलने का अलोगत्रिक प्रयास हुआ जाई गंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोगतांत्री प्रमपरों में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्याताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आगरपुर्वक कहना चाहता हूँ देश वासियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है यह सदन दल के लिए नहीं यह सदन देश के लिए है यह सदन साउसदों तक किस सीमा तक नहीं है 140 करोर देश वासियों की एक विराज सीमा तक करके लिए है मैं अभी स्वास करता हूँ कि हमारे सभी मानिय साउसद पूरी तयारी के साथ चर्चा को समर्द करेंगे कितने ही विरुद्व विचार होंगे विरुद्व विचार बुरे नहीं होते हैं नकारात्पक विचार बुरे होते हैं जहां सोचने की सिमाई समाप्त हो जाती है देश को नकारत पक्ता की जरूत नहीं है देश को एक बिचार धारा प्रगति की बिचार धारा, विकास की बिचार धारा देश को नई उचाईयों पर ले जाने वाली बिचार धारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूरा यह आशा करता हूँ कि हम लोगतंत्र के इस मंदिर का भारत के इस सामान्य मानवी के आशा आकांख्षाओं को पूर्ण करने के लिए शकारात्म गुरुप से उप्योग करेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों तो प्रधार मंतरी नरंद्र मूदी को आप सुन रहे थे मौनसुन सत्र के आज से शुर्बात होने वाली है उससे पहले मेडिया से मुखातिप हुए साथ ही सबसे पहले सावन के सुंबार की बठाई प्रधार मंतरी ने दी और साथ ही साथ विपक्ष पर जमकर बढ़ से हैं प्रधार मंतरी नरंद्र मूदी उनका कहना है कि मैं यही चाहूँगा कि सभी दल मिलकर इस मौनसुन सत्र को सुचारू रूप से चलाए बहुत सारे ऐसे सांसद हैं जो अपनी बात नहीं रख पाते हैं इसी हल्ले हंगावे की वज़ा से जो पूरा का पूरा सत्र हो रहता है वो धुल जाता है तो सारे विपक्ष दलों से मेरी यही गुजारिश है कि सदन को सही तरीके से सुजारू तरीके से चलनेते